हलो स्टुडेंट्स मैं डॉक्टर गजिंद पुरहीत और आज हम आपके सामना डिस्केस करने वालें mathematical expectation और mathematical expectation हम यहाँ पे दो टाइप के random variable होता है और continuous random variable होता है और बेस्ट मैं कंसेट आपको यहाँ पर लास्ट मेरे जो वीडियो से आप प्लीज यहाँ आई टेप पर देख सकते हैं और वहाँ पर मैंने आपको समझायता है कि यह दोनों क्या होते हैं तो यहाँ पर mathematical expectation like discrete random variable के लिए अलग concept लगता है continuous like formula थोड़ा चेंज होता है वो मैं आपको समझाऊगा क्या है तो इस्ट मेरे जो पुराने जिते भी वीडियो से लाइक मैं था मैं था मैं बीस सी वाले students और इंजिनिंग वाले students और competitive exams के लिए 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 और भी वीडियो बना रहे हैं लाइक पार्शल इफरेंचिल एक्वेशन है पार्शल दिफरेंचिशन है maximum minima और double integration है यहाँ पर दैन उसके बाद curve tracing है, asymptote है, curvature है और Jacobian है यहाँ पर और भी मेरे वीडियो से हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आई टेप के अंदर और student देखे यहाँ पर यह mathematical expectation क्या होता है let x be any random variable and phi x be any function of x then expectation of phi x is denoted by e of phi x and is defined by expectation of phi x का मतलब क्या होता है, यहाँ पर discrete random variable होगा तो यह जिसी e हटेगा तो summation आ जाएगा phi x और p x, p x यहाँ पर क्या होता है pmf होता है, probability mass function होता है, अगर continuous random variable है तो minus infinite infinite phi x into f x dx होता है, जहाँ पर f x क्या होता है, pdf होता है तो आपको अगर by chance कोई भी question में आपसे पूछे, कि like expectation निकाली तो आपको यह देखनी के जरूत है कि वो continuous random variable का पूछ रही है या discrete का पूछ रहा है, देखो 12th class में जो expected value निकाले के लिए पूछा जाता था, mean और variance वो थोड़ा सा different होता था लाइक वो discrete के लिए पूछा जाता, continuous तो आपका कुछा है नहीं गया है, तो यहाँ पे मैं continuous वो discrete में दोनों में आपको बताऊँगा किस तरह हम निकालते है अब अगर भाइचांस यह 5x की value यहाँ पे क्या होता है, f, this 5x is equal to x हो जाए, क्या हो जाए, x हो जाए, तो यहाँ पे जो दो type का concept आता है ना, तो यहाँ पे मैं बात करूँगा e x है ना, इस 5x की जगर मैं x रखूँगा तो यह e x आएगा, अब e x यहाँ पे क्या होता है discrete random variable के लिए क्या हो जाएगा यहाँ पे, अगर हम e x की value निका लेंगे तो कितनी आएगी यह, summation x, px, हाना, यह हमारा क्या आता है, x, px होता है, अगर discrete continuous random variable है, तो यहाँ पे कितना आएगा e x की value, हाना, मैं इसको लिकूँआ, तो यह आएगा minus infinity to infinity, x, fx, dx, और this is called mean, इसक पूछा जाएगी, find the variance, क्या पूछा जाता है, कभी-कभी आपसे पूछा जाता है, कि variance निका लेंगे, तो variance का जो formula होता होता, x minus x bar का whole square, हाना, अगर हम इसको simplify करें, like मैं आपको सीधा-सीधा formula बता दू, तो इसका formula होता, e x square minus e x का whole square, पर आपके मने में सावाल पर, खोलोगे तो क्या आएगा, देखिए, आप इसको खोलोगे, तो यह आएगा, x square minus 2x x bar plus x bar का whole square, और mean का expected value, like अगर किसी भी mean का, अगर आप expectation लिकाले, तो वो x bar के बराबर ही होता है, तो आप जैसे इसको simplify करोगे, हाना, तो यह आएगा, e x square, और यह x bar तो ऐसी हड़ गया, और e x लग जाएगा, then यह पर ऐसा ही रह जाएगा, और then यह e x की value, आप इस क्या होता है, x bar ही होता है, तो यहाँ से इसकी value आती, e x square minus e x bar हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, 2 x bar का square, प्लस x bar का square, हाना, तो यहाँ पर इसकी value आ जाएगी, e x square minus x bar का square, और हम जानते ह X बार का मतलब क्या होता है? EX होता है, राइट है ना? इस mean को हम X बार भी बोलते हैं, यह ध्यान दिने की सब होता है, और student मैं आपको moments का जब chapter पड़ा हूँ, तब मैं आपको थोड़ा और ग्यान दूँगा, तब मैं आपको थोड़ा सा और in-depth ग्यान दूँगा, कि moment about the mean क्या होता है, moment about origin क्या होता है, moment about any other point क्या होता है, skewness, kutus, is क्या होता है, यह सब आपको बेज़ क्योंस अपन discuss करेंगे, तो इस बेज़ आपको यहाँ पर कुछ क्योंस लेते हैं, So student, यहाँ पर दो questions देखें, आप क्या दे रिखा है, find the mean and variance of the probability distribution given by the following table, आपको यह टेबल दे रिखें और आपको यहाँ पर इसका क्या निकालना है, mean और variance निकालना है, तो student मैं आपको बता चुका हूँ, कि जो mean है, वो क्या दे रिखा है, यह एकसा होता और student यह discrete random variable है, like 1 पर दे रिखा 2 बीच की value गाया है ना, तो इस type के जो table में दे रिखा होता, वो मार क्या होता, discrete होता, discrete के लिए हम क्या यह उज़ करते हैं यहाँ पर, summation xpx लिखते हैं, तो इसको इससे multiply कर दीजे, इसको इससे multiply करेंगे, तो 0.2 आएगा, यह आएगा 0.7, then यह आएगा आपके पास 0.75, then यह आपके आएगा 0.6, then यह आएगा 0.25 है ना, और जिसे आप इसको add करोगे, तो यहाँ से आपके पास जो value आएगी, वो कितने आएगी, 2.5 आएगी है ना, अब आपसे पूछ रहाँ वारियंस, तो वारियंस निगालने के लिए हमें सबसे पहले किसकी value चाहिए, e x square की चाहिए, that is x square into p, इसका square करके से multiply कर रहा है ना, तो 1 का square करके से multiply करेंगे, तो कितना हैगा student, 0.2 हैगा, इसका square करेंगे, तो that is 2.4 आएगा, ना, दैन इसको करेंगे 5, 5 का आएगा 25 और 25 को 5 से multiply करेंगे, कितना हैगा, 125, that is 1.25 आएगा, और इसकी value को हम जब add करेंगे यहाँ पे, तो हमारे पास जो value आएगी, वो कितनी आएगी यहाँ पे 7.5 आएगी, तो यहाँ से हमारे पास जो answer आएगा, वो कितना आएगा, 7.5 हैगा, और जो variance होता है, that is variance of x, या इसको हम sigma square x बोलते हैं, इसका formula होता, e x square minus e x का whole square, तो जैसे हम यहाँ बात करेंगे इसकी, that is 7.5 minus 2.5 का whole square, तो यहाँ आएगा 7.5 minus 625, तो यहाँ सापके पास भी लियाएगी 1.25, तो इससरह सम यहाँ पे variance की value निकालते हैं, इस्टोटन एक कर्ष्ण देखिए, यहाँ पे क्या थरीका 13 cards are drawn simultaneously from a pack of 52 cards, इफ एक काउंट वन, बदर एक को एक नंबर देंगे, एन फेस कार 10, जो फेस कार्ड होते हैं, जो फेस कार्ड होते हैं, लाइक गुलाम बेगम बाश्चा है, जेक, क्वीन और यहाँ पे कीं होता है, इसको एम 10 नंबर देंगे, and other according to their denomination, find the expectation of the total score in the 13 cards, तो देखो, यहाँ पे हम क्या करेंगे, X देंगे, यहाँ पे क्या होगी, इसकी probability होगी, तो देखो, इकके को एक नंबर देंगे, दुगे को 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 है ना, जो भी उसके denomination की according, अब देखो, यहाँ पे आएगा, like J का आएगा, Queen आएगा, और King आएगा, like Gulaam, Begum, बाश्चा, तो Gulaam को भी हम 10 नंबर देंगे, Begum को भी 10 नंबर देंगे, और King को भी 10 नंबर, क्योंकि बोला, इसने face card का नंबर क्या है, 10 है, बाके सब अपने नंबर के इसहाब से, अब देखे, 1 का, 1 के कितने होता है, 4 होता है, like 1 कितना होता है, 4 होता है, 52 में से, तो इसकी जो probability होगी, वो कितनी होगी, 4 by 54, 52, तो यहां से इसकी जो probability आएगी, वो कितनी होगी, 1 by 13, से हम दुगगा भी 4 होता है, तो इसकी probability भी कितनी होगी, यह सब कितना होएंगे, 4 चारी होता है, तो यह आएगा 1 by 13, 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 1 by 13 and 1 by 13. अब क्या करेंगे? आपको इसका मेन निकालना है, यह क्या आएगा? EX, है ना? इन दोनों कापस में क्या करो? मल्टिप्लाइ करके जोड़ दो. तो मल्टिप्लाइ करो इसको कितना आएगा? यहाँ पर, यह से मल्टिप्लाइ आएगा, प्लस यह, प्लस यह, प्लस यह, प्लस यह, प्लस यह, प्लस इससे, प्लस तो 1 by 13 क्या आ रहा है? common आ रहा है ना तो अंदर कितना पचेगा 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10 plus 10 plus 10 plus 10 right है ना तो इन सबको आप यहाँ पे क्या कर देंगे add कर देंगे और add करने पर आपके बास जो value आएगी वो कितने आएगी यहाँ पर 85 by 13 आएगी right तो यह हमारा क्या आएगा answer आएगा ठीके तो इस तर दसने निकाला जाता है तो स्वेट देखिए यहाँ पर एक last question और कि continuous random variable में अगर आपको इस सबसे question दे रहा तो कैसे उसका mean और variance निकालते हैं continuous random variable x has density function given by this then find the expected value and variance of x. expected value और mean का मतलब एक ही होता है right अब हम सबसे बारे बात करेंगे किसकी बात करेंगे हम mean की है इसको बोल like हमारे पास जो इन लिमिट होगी वो 0 to infinity होगी और fx fx यह x है और fx के वेलिए कितनी 2e की पावर माइनस 2x into dx then इस 2 को बहार निकाल दीजे 0 से infinitive x e की पावर माइनस 2x dx और student यह जो फार्मला होता है किसका फार्मला होता है गामा function का होता है और आपको मैं पता दूं गाम minus x dx की जो वेलिए होती है वो कितनी होती है गामा n upon a power n इसका फार्मला होता है तो यहाँ पे power कितनी होरी देखो 1 होरी है तो यहाँ पे इसकी जो वेलिए होगी वो कितनी आएगी 2 है गामा 1 upon कितना आएगा यहाँ पे 1 की power like यहाँ पे 2 की power कितनी आएगी यहाँ पे 1 आए अब हम बात करेंगे किसकी variance, आरे मेरे फाई, x की power कितनी n, n की value कितनी 1 है, तो gamma 1 हो जाएगा, और जो भी यह 2 है, that is a, तो यह किचे आएगा, 2 power 1 हो जाएगा, ठीक है, अब बात करेंगे हम variance, तो variance के लिए हमें e x square की value चाहिए, तो क्या आएगा है, minus infinity to infinity, x square fx dx, now, minus, अब यहाँ पर क्या ओरा, 0 से बड़ा है, तो यह हो जाएगा, 0 से infinitive, x square, fx की value कितनी है, 2 e की power minus 2x dx, then, यहाँ पर 2 बहार निकाल दीजे, 0 से infinitive, x square, e की power minus 2x dx, वो student, यहाँ पर कितना आ रहा value है, 2 आ रहा है, तो यहाँ से इसकी value होगी, कितना होगा, x power n minus 1 होता है, x power n minus 1 होत यहाँ पर होगा, तो यह गामा 2 की value किसके बराबर होती है, गामा 2 की value, 1 के बराबर होती है, x power n minus 1 होता है, तो यहाँ पर क्या होगा, यह 1, यह n minus 1 कब होगा, जो भी power होती, वो एक बढ़ जाती, यहाँ पर जो n minus 1 होती है, यहाँ पर क्या जाता है, यहाँ पर कितना है, 1 है तो नहीं तो यहां कितना आ जाएगा रहिए नग इहां से इसकी जो मेन की किली होगी कितनी आगी थोड़ेसा करेक्षिन है हाना दुर्मा यहां कि वेलं कि जो रहíss्टी हो कितनी होती हिती गमा 3 की विल्टी ठी HARRY की value होती है, ex square minus ex का whole square, तो ex square की value कितनी आएगी यहाँ पर, 1 का square और 1 by 2 का square, that is, यह आएगा, then इसको simplify करेंगे, तो 1 minus 1 by 4, that is equal to 3 by 4, यह इसका यहाँ पर क्या होगा, variance होगा, तो इस तरह से यहाँ पर mean और variance की हम value निकालते हैं, तो student, यहाँ पर थोड़ा सा correction है, यहाँ पर gamma 3 है, तो यहाँ भी 3 आएगा, तो यहाँ आएगा आपके पास 8, तो यहाँ सा आपके पास जो value है, यह 1 by 2 होगी, थोड़ा सा correction हो गया, so 1 by 2 हैगी, तो यह कितना आएगा यहाँ पर आपके पास, यह 1 by 2 minus 1 by 4, that is equal to 1 by 4, तो इस तो student, मेरा जो यहाँ topic पढ़ा है, like mathematical expectation, हमने यह यह देखा, कि mean की और variance की definition, continuous और discrete random variable में क्या होती है, और कैसे हम discrete random variable का mean और variance निकालते हैं, उसके बाद continuous random variable का mean और variance किस तरह से निकालते हैं, यह मैं आपको बताया, next उसकी बाद आपके सामने में लेने वाला हों कि moments क्या ह होते हैं, और कैसे हम यहाँ पे moments की value निकालते हैं, और कैसे हम यहाँ पे skewnis और kutuses को हम discuss करते हैं, so thank you so much for watching my videos, और student, मेरे engineering mathematics और B.A.C. और like competitive exams के लिए IIT जहें, GATE है, then IES का optional paper, इन सब की videos यहाँ पे upload कर रखे हैं, तो यहाँ पे last जो screen आ रही है, यहाँ पे आप मेरी videos देख सकते हैं, like, share और subscribe channel को करिए, notification bell को press करिए, और बने रही है मेरे साथ, आगे बहुत अच्छा content में आपके लिए लेने वाला हूँ, thank you so much.